Hello friends, welcome back to my channel. You are watching channel trade to trade. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे एक टेक्निकल सेटअप जो कि मैंने भी रिसेंटली एक trade लिया था विंडलास। आप यहाँ पे पीएनएल में जाएंगे तो विंडलास बायोटेक का trade था जिसमें बनाए थे कुछ हमने बाईस हज़ार रुपये, कुछ बीस हज़ार का रिटर्न, और सिर्फ ढाई सौ क्वान्टिटी ली थी और बहुत ज़्यादा देर का trade नहीं था, हार्डली पंद्रह trading डेज का trade था। पंद्रह दिन के अंदर इसको सेल आउट कर दिया था। और इसका पूरा टेक्निकल सेटअप देखेंगे कि ये trade इनिशिएट क्यों किया था और चार्ट में हमको क्या दिख रहा था, तो पूरा टेक्निकल सेटअप देखते हैं। तो आइए चलते हैं सीधा अपने trading व्यू के सेटअप में। तो ये हमारा trading व्यू का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे हम अपने पहले विंडलास को ऐड कर लेते हैं। विंडलास बायोटेक एनएससी का स्टॉक हमने ऐड कर लिया। तो ये अपना पूरा टेक्निकली टेक्निकल सेटअप है ये, और ये अपना कैंडलस्टिक चार्ट आपको अभी देख पा रहे हैं। कैंडल, एक कैंडल जो है वन डे की है इस समय, जैसे वन डे सिलेक्टेड है। तो यहाँ पे पूरा टेक्निकल सेटअप समझते हैं। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे अपने सब कुछ ऐड किया हुआ है, बस मैं आपको अनहाइड करके दिखाता रहूँगा कि क्या दिखेगा। तो यहाँ पे हम अगर चालू करें तो ये हमारा जो दिन है, ये मार्क हुआ है बारह दिसंबर। यहाँ पे अपने को हमने trade इंसर्ट की थी, ठीक है ना। यहाँ पे हमने मार्केट में trade इंसर्ट हमने यहाँ पे ले ली थी। और ये जो आप क्या देखोगे ये उस दिन का कैंडल है। अब इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं तो अब इसको देखोगे, मैं इसको हाइड करता हूँ। तो ये है हमारा, ये कैंडल आप देखोगे जो हाई, पूरा हाईलाइट हुआ, ये हमारी कैंडल थी और ये हमारा ये दिन मार्क कर दिया, ठीक है ना। ये इस दिन हमने trade ली थी, ठीक है। और आप देखोगे ये हमारा प्राइस था कुछ तो 428 के आसपास हमने trade को इनिशिएट किया था और ये हमारा बाइंग प्राइस हो गया, ठीक है। ये अपना जो बाय किया था ये उस दिन का पूरा आपको सेटअप दिखा दिया। लेकिन इस बाय को इनिशिएट करने से पहले आपको टेक्निकली क्या दिख रहा था चार्ट में वो देखना जानना जरूरी है कि ये trade इनिशिएशन का हमारे पास रीजन क्या था। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए थोड़ा सा वन डे की जगह वन वीकली चार्ट में जाना पड़ेगा। तो उसमें से थोड़ा सा और हमें समझना पड़ेगा कि क्या एक्चुअल में हो रहा है। तो अब इस टाइप का ये वीकली चार्ट लग गया। अब आप देखोगे तो यहाँ पे ये हमारे पास क्या बन गया, एक कप पैटर्न बन गया। Cup pattern in the sense stock ने यहाँ पे जब ओपन हुआ था, जब बहुत पहले, जब ये सोलह अगस्त का डेटा है, सोलह अगस्त से डेटा है, यहीं पे स्टॉक शायद आईपीओ रजिस्टर हुआ होगा। तो यहाँ से आप देखोगे कंटिन्यूसली नीचे आ रहा था, लेकिन ये ग्राउंड बॉटम बनाता हुआ वापस से अपने पुराने हाई जो कि 452 के आसपास आने की कोशिश कर रहा है। और हमारे डे यहाँ पे मार्क्ड है कि यहाँ पे हमने trade इनिशिएट किया है। तो ये जो हमारा पैटर्न है ये हमारा कप एंड हैंडल पैटर्न होता है। टेक्निकल एनालिसिस में अगर देखेंगे, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी गूगल पे खोला हुआ है, तो कुछ इस टाइप का होता है। अब आप देखोगे यहाँ पे अगर समझें तो ये कप है पूरा, और कप के बाद ये हैंडल बनता है, उसका ब्रेकआउट होता है। आप देख यहाँ पे भी देखोगे, ये आप कहीं भी आप देख लो, कोई भी टेक्निकल एनालिसिस की आप बुक किताब में हर जगह ऑनलाइन आपको मिल जाएगा। ये कप बाउंडिंग बॉटम बनाता है, उसके बाद एक ब्रेकआउट, ठीक है ना। और मैं आपको दिखा दूँ कुछ, ये देखिए ये एक ग्राउंडेड बॉटम बना, उसके बाद छोटा सा यहाँ पे हैंडल टाइप का दिख रहा होगा आपको। उसके बाद जब वो ब्रेक करता है ये वाला लाइन, तो एक अच्छा मोमेंटम आने की हाई प्रोबेबिलिटी है, ठीक है ना। अगेन Stock market में probability is the main term, कोई भी श्योरिटी नहीं है बट प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, आप अपने स्टॉप लॉस के साथ इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी को हमको यही ऐसा ही कुछ यहाँ पे भी दिख रहा है, राइट। एक कप दिख रहा है यहाँ पे, एक छोटा सा हैंडल है जो कि आपको हमें नहीं दिखेगा, हमको छोटे टाइम फ्रेम पे जाना पड़ेगा। तो वापस हम ये आपने कप पैटर्न यहाँ पे देख लिया। अब चलते हैं सीधा वापस हमने डेली चार्ट में। तो डेली चार्ट में अगर आएंगे हम तो ये रहा हमारा डेली चार्ट। तो हैंडल हमारा देखेंगे आप, यहाँ से पहले क्या किया इसने, पहले भी ब्रेक करने की कोशिश की है, 20 नवंबर को भी ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन वहां से रिजेक्शन आया है जो कि ज़रूरी है एक हैंडल बनाने के लिए, वो ज़रूरी है क्योंकि हमने यहाँ पे अभी देखा है कि यहाँ से हमेशा देखो नीचे आएगा थोड़ा सा, उसके बाद फिर से एक अच्छी चाल चलने की कोशिश करेगा। तो वहाँ पे भी, यहाँ पे भी अपने पास यही हो रहा है। तो यहाँ पे रिएक्शन हुआ, हमने यहाँ पे trade इनिशिएट नहीं करी, यहाँ पे से वेट किया, वापस अब नीचे आया, उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे एक छोटा सा ट्रेंड लाइन बनता हुआ दिख रहा है। ये हमारे कोई ट्रेंड लाइन है, ये हमारा डाउन ट्रेंड की लाइन है। जब इस ट्रेंड लाइन को वो ब्रेक कर रहा था तो यहाँ पे मैंने कभी इसको देखते हुए यहाँ पे पोजीशन इनिशिएट की थी ताकि ये अब ये ब्रेकआउट की तरफ जा रहा है। लेकिन अब क्या वो मार्केट nifty काफ़ी डाउन था उस दिन और मार्केट थोड़ा उसमें प्रेशर था, तो इसलिए वो उतना अच्छा मोमेंटम नहीं दे पाया। लेकिन उसने थोड़ा सा और टाइम लिया, लाइक 1 2 3 4 5 दिन के बाद आप देखो 1 2 3 4 5 दिन तक वो ऐसे ही नीचे यहाँ पे होवर करता रहा, मतलब बहुत ज़्यादा मोमेंटम नीचे भी नहीं है लेकिन होवर करता रहा। जब 5 दिन के बाद उसमें वापस बाइंग पावर आई तो उसने यहाँ पे पहले तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मोमेंटम दिया है। उसके बाद जब आप ये पॉइंट जो देख रहे हो, ये वाली जो लाइन आ रही है, ये कप का टॉप है, इसे हम रिजोल्यूशन कहते हैं, ठीक है, रिजोल्यूशन पॉइंट कहते हैं टेक्निकल टर्म्स में। उसके बाद जब उसने ब्रेक किया इसे तो देखिए कितनी बड़ी ह्यूज कैंडल से ब्रेक किया और उसके बाद मोमेंटम जबरदस्त मोमेंटम था। अब हम यहाँ पे वॉल्यूम अगर एक्टिवेट करेंगे ना तो नीचे वॉल्यूम देखिए, यहाँ पे मतलब पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा हुआ यहाँ पे बाइंग का, लेकिन हमारे को यहाँ पे ही हम पहले ही इस मोमेंटम को एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन हमने पोजीशन पहले ही इनिशिएट कर दी थी। तो ये बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ पे भी हर टाइप के ट्रेडर्स होते हैं, जैसे कुछ ट्रेडर्स यहाँ पे भी पोजीशन इनिशिएट करेंगे, ठीक है, कुछ ब्रेकआउट के बाद भी करेंगे, लेकिन हम, हमारे को अगर यहाँ पे पता है कि ये ऐसा पैटर्न बन रहा है तो छोटे स्टॉप लॉस के साथ हम पहले ही उसको प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है, और एक्चुअली में वही हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, एक हैंडल सा बना है, हैंडल को जब ब्रेक किया है तब यहाँ पे जाके बड़ा मोमेंटम आया। ये मोमेंटम यहाँ पे नहीं आया क्योंकि पहली बार जैसे रिएक्शन चाहिए ही चाहिए, यहाँ पे लगेगा ही, और छोटा सा आपको यहाँ पे, और बहुत ज़्यादा तेजी से गिरावट नहीं आई है, बहुत धीरे धीरे गिरावट आई है, छोटी कैंडल्स बनी है, उसके बाद जब उसने ब्रेक दिया तो एक बम्पर ब्रेक है। अब यहाँ पे देखिए वॉल्यूम्स देखिए कितने वॉल्यूम्स के साथ पार्टिसिपेशन आया है। अब यहाँ पे हम, मैं हवर कर रहा हूँ, ऊपर आप देखिएगा 2.47 मिलियन वॉल्यूम्स की trading है, यहाँ पे 1.2 मिलियन वॉल्यूम्स trading है। लेकिन आप पिछले trading डेज में देखेंगे इट इज ओनली 89K, ठीक है ना, 70K, मतलब 2-3 गुना वॉल्यूम्स के साथ यहाँ पे इस पॉइंट को ब्रेक करने के लिए यहाँ पार्टिसिपेशन देखा है, लेकिन हमारी एंट्री क्या थी, बहुत नीचे हो चुकी थी, बिल्कुल सेफ जोन में हो चुकी थी। स्टॉप लॉस 4-5% का स्टॉप लॉस लेके यहाँ पे एंट्री कर चुके थे। अब देखिए ये इसी का एक्सपेक्टेशन था, यही हमारे को हम मिला है अपने को। यहाँ पे आप देखो, थोड़ा सा मैं यहाँ करूँ, मैंने यहाँ पे कहीं एग्जिट कर दिया था 516 के आसपास, जो कि हमारा एग्जिट प्राइस है। अगर यहाँ से आप यहाँ से यहाँ का मोमेंटम आप ट्राई करो कितना है, तो यहाँ पे कुछ देखोगे 20% का रिटर्न है। तो 20% return is more than enough. हमने क्या किया कि इम्पल्स वेव का वेट किया, ये एक इम्पल्स वेव का हमारा एक्सपेक्टेशन था, उस इम्पल्स वेव जैसे ही आई हमने उसमें प्रॉफिट बुक करके लेके निकल गए। लेकिन आप देखोगे कि क-, उसमें हाई भी काफ़ी लगाया है, ठीक है ना। हाई देखोगे तो हाई उसने 543 का लगाया था, लेकिन यहाँ पे मैं एग्जिट कर सकता था, लेकिन मैं थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहा था कि और ऊपर जाएगा तो मैं उसी दिन निकल जाऊंगा, लेकिन क्योंकि मुझे पता है कि एक मो-, बड़े मोमेंटम के बाद रिट्रेसमेंट आएगा, तो अभी क्या कर रहा है, रिट्रेस ही कर रहा है स्टॉक, ठीक है। अभी भी अच्छा है स्टॉक, इस जब तक इस जोन के ऊपर है, इसके नीचे नहीं आता तब तक स्टॉक बिल्कुल सही है। अभी भी इसमें पोजीशन बना सकते हैं, अभी भी इसमें चा-, हम लॉन्ग टर्म investment कर सकते हैं, लेकिन मेरा लॉन्ग टर्म investment का कोई प्लान नहीं था। हम सिर्फ एक इम्पल्स मूव के लिए इसे बाइंग किया था, जो कि बीस बाई इक्कीस परसेंट मोर देन इनफ है आपके दो हफ्ते के, दो हफ्ते मतलब क्लोज टू 14-15 दिन trading सेशंस में आप इतना रिटर्न कमा रहे हैं तो मोर देन इनफ है, ठीक है ना। तो ये पूरा टेक्निकल सेटअप था। और एक चीज़ और है कि इस, इस, इस वीडियो को trading ब्रेकआउट के पहले ही मैंने अपने चैनल पे एक शॉर्ट्स का आप देखोगे ऑलरेडी पोस्ट किया था। ये देखिए, अब ये देख रहे हैं विंडलास बायोटेक का अपन पैटर्न, ये, ये ब्रेकआउट से पहले का है। ये ब्रेकआउट से पहले ही मैंने अपने चैनल पोस्ट किया था कि ऐसा ब्रेकआउट आने का संभावना है तो आप पोजीशन बना सकते हैं। तो वही सेटअप जो है, जो आपको मैंने यहाँ दिखाया, जो मैंने trading जिस हिसाब से ली है, वही सेटअप पहले भी हमने शॉर्ट्स पे ब-, पोस्ट किया था कि ऐसा होने वाला है और पोजीशन आप बनाना चाहे बना सकते हो। सेम चीज़ यहाँ पे हुई, 20-22% निकल के हम एग्जिट कर दिए, ठीक है। सेम ऐसे एच सी एल का मैंने दिखाया था, सेम एशियन पेंट्स का दिखाया था। तो जो भी टेक्निकल सेटअप है, जो भी प्रॉफिट लेने के बाद आपको मैं टेक्निकल सेटअप दिखाता हूँ कि ऐसे काम करता है। और ऐसे मैं फ्यूचर में जो वीडियोस बनेंगे, मैं मतलब जो stocks लूँगा, मैं लेने के बाद टेक्निकल सेटअप में कैसे लिया है वो मैं शेयर करता रहूँगा, ठीक है। Keep watching my channel, please share, like and subscribe. Bye bye.